जय माता दी दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे ही होंगे। मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो सबसे पहले तो आपको नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। माता रानी सभी पर अपना आशीर्वाद और कृपा बनाए रखिए। तो चलिए देख लेते हैं कि मैंने क्या बनाया। तो मैंने फलहारी आज चाट बनाई है, जो कि झटपट बन जाती है पाँच ही मिनट में, ज़्यादा इसमें टाइम लगता ही नहीं है। तो हमने क्या किया, कढ़ाई रख दिया और कढ़ाई में रख दिया देसी घी डाल दिया है मतलब। तो ये देखिए मैंने देसी घी डाल दिया। देसी घी डालने के बाद मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू कट कर लिए थे। रफली ही कट करने हैं, ज़्यादा ना मोटे रखने हैं और ना ज़्यादा बारीक। इसमें कोई आलू को ना उबालना है ना कुछ करना है, कोई नहीं। सिंपल से बस ऐसे आलू काटने हैं और चाट बनानी है। तो इसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा जीरा। और हाँ गाइज़, अगर आप कुछ चीज़ें इसमें से नहीं खाते हो उपवास में तो आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो चीज़ खाते वो ऐड कर लीजिएगा। तो देखिए जीरा थोड़ा होने के बाद मैंने क्या किया, थोड़ा सा अदरक मैंने काट लिया, तो तीन हरी मिर्ची, थोड़ी सी चटपटी और तीखी हम ये चाट बनाने वाले हैं और बहुत हेल्दी बहुत टेस्टी ये बनने वाली है। तो आप पूरा वीडियो को वॉच कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये मैं अपने तरीके से आपकी अपने चाट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए थोड़ा सा इसमें मिर्ची और ये हल्का सा अदरक भी फ्राई हो गया। तो मैंने जो आलू कट करके रखे थे ना, ये मीडियम साइज़ के दो आलू कट करके रखे थे, वो मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिए हैं। तो ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, इनको लगातार चलाते हुए भून लेंगे। मतलब इसमें अच्छे से इसको पकाना है, इनको कच्चा नहीं छोड़ना है, अच्छे से पकाना है। इसमें आलू इसके साथ मिर्ची नमक के साथ जो फ्राई होंगे ना, उसका टेस्ट एक अलग लेवल का आता है। जब हम बॉयल आलू की कोई चाट वगैरह बनाते तो वो हल्के से फीके फीके लगते हैं अंदर से, लेकिन ये पूरे अंदर तक कुक भी हो जाएंगे और इसमें जो मिर्ची और नमक का जो टेस्ट है ना, वो अंदर तक आ जाएगा। आप इस तरीके से चाट बनाइएगा ना व्रत में खा के, आप बिना व्रत के ना फिर इसको रोज़ बना के खाएंगे, इतनी टेस्टी ये चाट लगती है। तो ये आलू हमारे एक बार मैंने फिर से इसमें चेक कर लिए हैं। तो अभी थोड़ा सा इसमें कम कसर बाकी है, मतलब कमी रह गई है। तो उसके बाद इसमें डाल दिया मैंने नमक। पहले इसको पहले ही बिना नमक के ऐसे ही फ्राई किया और मैंने डाल दिया इसमें सेंधा नमक। ज़्यादा कुछ तो जाता ही नहीं है व्रत में, दो तीन चीज़ें ही खाई जाती हैं। जिसके घर ज़्यादा खाई जाती है वो ज़्यादा ऐड कीजिएगा, जिसके घर कम खाई जाती है वो कम ऐड कीजिएगा। तो इसको फिर से ढक के हम पका लेंगे। तो पकाने के बाद एक बार फिर से वापस से इसको चेक करेंगे कि हमारे आलू पके हैं कि नहीं पके हैं। मैं इसको चम्मच से तोड़ के भी एक बार देख लूँगी कि ये अच्छे से पके। और हाँ गाइस, आपको मेरी रेसिपीज़ थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कीजिएगा। तो चलिए देखिए, मैं करछी से तोड़ के देख रही हूँ तो हमारे आलू अच्छे से टूट पा रहे हैं, मतलब अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए मैं वापस से आपको दिखा रही हूँ, देखिए अच्छे से टूट रहे हैं ना। बस इतने ही हमें इसको चाहिए होता है, ज़्यादा जलाने भी नहीं है, ज़्यादा भूनने भी मतलब वो भी नहीं करना। तो हम मुझे लग रहा था इसमें थोड़ी सी कमी है, अभी मैंने थोड़ा सा दो चार सेकंड के लिए ही इसको और पका लिया तो ये अच्छे से कुक हो जाएंगे।
और हाँ गाइस, ये तो मैंने नॉनस्टिक कढ़ाई ली है, आप ये प्रोसेस ना लोहे वाली कढ़ाई में भी कर सकते हो, उसमें भी ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। बिल्कुल लोहे की कढ़ाई में हल्का सा तेल डाल के उसको ग्रीस कर लेते हैं ना, तो बिल्कुल नॉनस्टिक जैसा ही काम करती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। हाँ, थोड़ा सा अगर एल्यूमिनियम वगैरह की या फिर स्टील की लेते हैं तो वो थोड़ा सा जलने का, लगने का डर रहता है, चिपकने का, बट आप लोहे की कढ़ाई लेंगे, लोहे की कढ़ाई हर घर में अवेलेबल है, तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। चलिए आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं अच्छे से, देखिए हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है ना इन पे, बस इतना ही हमें इनको पकाना है। और देखिए पूरा एकदम बहुत कम घी में हमने इसको बनाया है, ज़्यादा घी तेल मसाला तो कुछ है ही नहीं इसमें, बहुत टेस्टी ये चाट बनती है, एकदम टेम्पटिंग सी। तो सारे ही आलू निकाल कर हम ऐड निकाल के थोड़े से ठंडे कर लेंगे, ज़्यादा गर्म नहीं रखेंगे इसको। थोड़ा सा देखिए हल्का सा ठंडे हो चुके हैं। तो मैंने तीन से चार फ्रेश ले ली थी इसमें काली मिर्ची, तो वो कूट लिए और ये डाल दिया थोड़े से इसमें मूंगफली दाना। आप खाते हैं तो ऐड कीजिएगा, नहीं खाते तो स्किप कर दीजिएगा। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें कटा हुआ खीरा, कुकुम्बर, और उसके बाद ऐड कर देंगे इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता। आप खाते तो ऐड कीजिएगा, नहीं खाते तो स्किप कर दीजिएगा। तो ये देखिए धनिया पत्ता ऐड कर दिया। लास्ट में डालेंगे इसमें अपनी काली मिर्ची और भुने जीरे का पाउडर भी आप इसमें ऐड कर, कर, कर सकते हैं, बट मैंने नहीं ऐड किया क्योंकि मेरे पास ख़त्म हो रखा, अभी बनाना है। तो काली मिर्ची डाल दी है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक थोड़ा सा, क्योंकि आलू में तो नमक हम पहले ही ऐड कर चुके हैं। और थोड़ा डाल देंगे इस पर खट्टे से चटपटे से फ्लेवर के लिए नींबू। जी हाँ, नींबू ऐड करने से ना इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है। तो ये देखिए इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और अच्छे से गुड मिक्स इनको कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा जो इसमें क्रंचीनेस है ना पीनट का, वो बहुत टेस्टी लगता है। चाट जब खाते हैं मुंह में हल्का हल्का बाइट आती है तो अच्छा ये लगता है। तो कैसी लगी मेरी ये आज की चाट की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो ये देखिए उस ऊपर से मैं नमक डालना भूल गई थी ना, तो मैंने लास्ट में इसे नमक ऐड किया। बस थोड़ा ही ऐड करना है, ज़्यादा नहीं। जितना खीरा डाला है उतना ही नमक ऐड करेंगे, क्योंकि नमक तो हम आलू के हिसाब का पहले ही ऐड कर चुके हैं। तो देखिए आप पास से भी मैं आपको दिया, झटपट बनने वाली रेसिपी, कोई ज़्यादा तामझाम है ही नहीं। तो चलिए खाइए, खिलाइए और अपना फीडबैक मुझे दीजिएगा। चलिए फिर मैं मिलती हूँ नई रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी। और कैसी लगी रेसिपी कमेंट करिए, खाइएगा, खिलाइएगा और अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ। Thanks, thanks for watching.